बच्चों, अब तक हमने देखा कि किस प्रकार किसी वस्तु की कीमत उसके मांग को प्रभावित करती है। पिछले कुछ अध्यायों में हमने मांग के बारे में बहुत विस्तृत अध्ययन किया। आखिर ये मांग उत्पन्न क्यों होती है, कैसे उत्पन्न होती है ये मांग, कब किसी बाजार में किसी वस्तु को मांगा जाता है और इस मांग के उत्पन्न होने का बाजार पर क्या प्रभाव पड़ता है, इन सब बातों को जानेंगे हम इस अध्याय में। हम अपने दैनिक जीवन में बहुत सारी वस्तुओं का प्रयोग करते हैं, चाहे वो वे वस्तुएं हमारे भोजन से संबंधित हो, कपड़ों से संबंधित हो या मनोरंजन से संबंधित हो। इन सभी वस्तुओं की जब हम मांग करते हैं तो हमारी पूर्ति यानी कि हमारे इस मांग की पूर्ति हो सके, इसलिए एक वर्ग ऐसा है जो इन वस्तुओं का उत्पादन करता है जिनकी हम मांग करते हैं। अब इन वस्तुओं का जब उत्पादन किया जाता है तो कैसे होता है ये उत्पादन, कौन-कौन से तत्व शामिल हैं इसमें, आइए देखते हैं। उत्पादन के लिए भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस, ये पांच ऐसे साधन हैं जो आपस में एक दूसरे के साथ मिलकर किसी वस्तु का उत्पादन करते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को और हम विस्तार से आगे देखेंगे। इसके पहले हम देखते हैं कि उत्पादन की अवधारणा क्या है। उत्पादन की अवधारणा की अगर हम बात करें तो इसे तीन भागों में बांटा गया है। पहला है कुल उत्पादन, जिसे हम टोटल प्रोडक्शन यानी टीपी से दर्शाते हैं। दूसरा है औसत उत्पादन यानी कि एवरेज प्रोडक्शन, जिसे हम एपी से दर्शाते हैं। और तीसरा है सीमांत उत्पादन यानी मार्जिनल प्रोडक्शन, जिसे हम एमपी से दर्शाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या है कुल उत्पादन यानी टोटल प्रोडक्शन। जैसा कि अभी हमने जाना कि जब भी किसी वस्तु का उत्पादन किया जाता है तो उसमें उत्पादन के पांच साधन भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस, ये पांचों साधन आपस में मिलकर कार्य करते हैं। तो जब हम इन पांचों साधनों पर व्यय करते हैं, इन पांचों साधनों को जब हम यूज करते हैं और उसके बाद फाइनली हमको जो प्रोडक्शन मिलता है, जो पूरा उत्पादन हमको मिलता है, वही कुल उत्पादन यानी कि टोटल प्रोडक्शन कहलाता है। अगर हम अर्थशास्त्र के अंतर्गत फॉर्मूले की सहायता से इसके कैलकुलेशन करना चाहें तो हम इसमें कैलकुलेशन के लिए फॉर्मूला अप्लाई करेंगे T P equal to summation M P into N. यहाँ पर टी पी यानी कि total production, summation M P यानी कि सीमांत उत्पादों का योग और एन मतलब है साधनों की इकाई। तो ये थी टोटल प्रोडक्शन की बात। अगर हम औसत उत्पादन की कैलकुलेशन करना चाहें तो औसत उत्पादन के लिए हम सूत्र का प्रयोग करेंगे A P equal to T P upon N. जैसा कि हमने पहले भी बताया कि ए पी मतलब एवरेज प्रोडक्शन, औसत उत्पादन, टी पी मतलब टोटल प्रोडक्शन, कुल उत्पादन, और एन मतलब साधनों की इकाई। अगर बात हम सीमांत उत्पादकता की करें, मार्जिनल प्रोडक्शन की करें, तो मार्जिनल प्रोडक्शन के कैलकुलेशन के लिए हम यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे M P equal to delta T P upon delta L. यहाँ एम पी हम जानते हैं सीमांत उत्पादकता यानी कि मार्जिनल प्रोडक्शन है, डेल्टा टी पी कुल उत्पादों में परिवर्तन है और डेल्टा एल श्रम की इकाई में किया गया परिवर्तन है। फाइनली हम इसको M P N equal to T P N minus T P N minus one से कैलकुलेट करेंगे। सीमांत उत्पादकता के बारे में एक बात यह जान लेना भी जरूरी है कि वास्तव में इसको हम उन दशाओं में कैलकुलेट करते हैं जबकि हम उत्पादन के अन्य साधनों को स्थिर रखकर किसी एक साधन में परिवर्तन करते हैं और फिर हम वहाँ पे आकलन करते हैं कि किसी एक साधन में परिवर्तन करने पर अब उत्पादन में किस तरह से परिवर्तन आ रहा है, यानी कि उत्पादन किस तरह से घट रहा है या बढ़ रहा है। इन सभी सूत्रों का हम एक टेबल और ग्राफ के आधार पर प्रयोग करके और अच्छे से हम इसको समझने का प्रयास करते हैं।
तालिका इस तालिका में उत्पादन की विभिन्न अवधारणाओं को हम देख रहे हैं। पहले कॉलम में हम देखते हैं कि भूमि जो कि स्थिर साधन है, उसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। दूसरे कॉलम में श्रम को हम देखते हैं कि श्रम के साधनों की इकाइयों में उत्तरोत्तर वृद्धि की जा रही है। पहले हमने, हम श्रम की एक भी इकाई का प्रयोग नहीं करते थे, यानी कि शून्य थी। फिर एक इकाई का प्रयोग किया हमने, फिर बढ़ा के दो किया, फिर तीन और फिर चार, इस तरह से हम श्रम को बढ़ाते गए।
जिस जिस तरह से श्रम को हम बढ़ाते जा रहे हैं, वैसे ही कुल उत्पादन, औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन में भी परिवर्तन देखने को मिल रहा है। जैसे कि इस तालिका में हम देखते हैं कि जब श्रम की किसी भी इकाई का प्रयोग हम नहीं कर रहे थे तो कुल उत्पादन, औसत उत्पादन और सीमांत उत्पादन तीनों ही शून्य थे। लेकिन जब हमने श्रम की पहली इकाई का प्रयोग किया तो कुल उत्पादन 20, औसत उत्पादन 20 और सीमांत उत्पादन 20 हमको प्राप्त हुआ। श्रम की दूसरी इकाई का प्रयोग करने पर कुल उत्पादन 20 से बढ़कर 50 हो गया, औसत उत्पादन 20 से बढ़कर 25 हो गया और सीमांत उत्पादन 30 रह गया। तीसरी इकाई का जब हमने प्रयोग किया तो कुल उत्पादन 50 से 90 हो गया। चौथी इकाई का जब हमने बढ़ाया, श्रम की चौथी इकाई को बढ़ाया तो जो कुल उत्पादन था वो 90 से 120 हो गया। चौथी इकाई से जब हमने इसे पांचवी इकाई मिलाया, यानी कि एक इकाई की और वृद्धि कर दी, तो कुल उत्पादन 120 से 140 हो गया। छठवीं इकाई का प्रयोग जब हमने किया, छह इकाई का, तो कुल उत्पादन 140 से 150 हो गया। सात, सातवीं इकाई का जब हमने प्रयोग किया तो अभी भी कुल उत्पादन जो कि छठवीं इकाई के प्रयोग पर 150 था, अभी भी 150 ही है, यानी कि यहाँ पर जो कुल उत्पादन था वो स्थिर हो गया। उसके बाद भी हमने परिवर्तनशील साधनों की इकाइयों में वृद्धि की, यानी कि सात से हमने उसे आठ कर दिया। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि कुल उत्पादकता थी वो 150 से घटकर 120 हो गई। यहाँ पर हमको जो परिवर्तन है वो रोक देना चाहिए था, लेकिन फिर भी हमने नहीं रोका। आठवीं इकाई के बाद हमने नौवीं इकाई का भी प्रयोग किया, एक और वृद्धि कर दी हमने साधनों में, तो उत्पादन फिर से हमको घटा हुआ, यानी कि 140 से 120 हमको प्राप्त हुआ। अब इस पूरे कुल उत्पादन के आधार पर जब हम औसत उत्पादन निकालते हैं, हमने अपने फॉर्मूले में देखा था कि औसत उत्पादन निकालने के लिए हम कुल उत्पादन को इकाइयों की संख्या से भाग देते हैं। जैसे कि 20 को हम एक से भाग देते हैं तो औसत उत्पादन 20 आता है, 50 को हम दूसरे यानी कि दो इकाइयों के प्रयोग से भाग देते हैं तो 25। जब 90 कुल उत्पाद है तो वहां पर हमने श्रम की परिवर्तनशील इकाई 3 ली, जब 90 को हम 3 से भाग देंगे तो 30। इसी प्रकार हम देखते हैं कि औसत उत्पादन प्रत्येक इकाई में उत्तरोत्तर वृद्धि पर 30 के बाद पुनः 30, फिर 28, 25, 21.43, 17.5 और 13.33 प्राप्त होता है। औसत उत्पादन की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि औसत उत्पादन जैसे जैसे श्रम की परिवर्तनशील इकाइयों में वृद्धि की जा रही है वैसे वैसे पहले तो वो अच्छी दर से बढ़ता है, लेकिन धीरे धीरे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जब पांचवी इकाई का प्रयोग किया गया तो घटने लगा और उसके बाद फिर वो उत्तरोत्तर घटता गया।
उसी प्रकार सीमांत उत्पादकता की अगर हम बात करें तो सीमांत उत्पादकता, चूँकि हमने पहले भी देखा कि किसी उत्पादन में प्रयोग की जा रही वस्तु की अंतिम इकाई से जो उत्पादकता प्राप्त होती है वो सीमांत उत्पादकता है। यानी कि यहाँ पर इस टेबल में सीमांत उत्पादकता निकालने के लिए हम कुल उत्पाद की जो इकाइयाँ हैं उनको हम नीचे से ऊपर माइनस करते जाएँगे। पहले जो इकाई हमको प्राप्त हुई थी कुल उत्पादकता की 20 हुई थी और उसके बाद वो 50 हो गई, यानी कि कितनी वृद्धि हुई यहाँ पर 30। तो ये जो 30 है वो सीमांत उत्पादकता है। उसी प्रकार 50 के बाद वो 90 हो गई, तो 50 माइनस 90, यहाँ पर ये सीमांत उत्पादकता 40 हो गई। और ये उत्तरोत्तर जैसे जैसे बढ़ते जाएगी हम उनको माइनस करके सीमांत उत्पादकता निकालते जाएँगे। तो सीमांत उत्पादकता वाले अगर कॉलम को हम देखते हैं तो हम देख रहे हैं कि पहली, दूसरी, तीसरी इकाई के प्रयोग तक ये बढ़ती गई, लेकिन चौथी, पांचवी और छठवीं इकाई के प्रयोग पर ये घटती गई। एक समय ऐसा आया जब सातवीं इकाई का प्रयोग किया गया तो कुल उत्पादन स्थिर हो गया, यानी कि छठवीं में भी 150 था, सातवीं में भी 150 हो गया। यहाँ पर जो सीमांत उत्पादकता हुई वो शून्य हो गई, यानी सीमांत उत्पादकता अगर शून्य हो गई तो यहाँ पर अतिरिक्त इकाइयों का प्रयोग नहीं करना था, फिर भी किया गया। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि सीमांत उत्पादकता घट गई, यानी कि 10 हो गई, और उसके बाद भी क्योंकि इकाइयों में परिवर्तन नहीं रोका गया इसलिए ऋणात्मक उत्पादकता यानी कि माइनस बीस प्राप्त हुआ। अब इस पूरे टेबल को अगर हम एक ग्राफ के द्वारा समझें तो हम देखते हैं कि इस रेखा चित्र में हम ओ एक्स अक्ष पर श्रम की इकाइयों को लिखेंगे और ओ वाई अक्ष पर हम उत्पादन को दर्शाएँगे। टेबल के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि अगर हम कुल उत्पाद के लिए एक वक्र का निर्माण करें तो जब श्रम की परिवर्तनशील इकाई शून्य थी तब तो हमने देखा कि उत्पाद, कुल उत्पाद भी शून्य मिला। जब श्रम की परिवर्तनशील इकाई एक हुई तो कुल उत्पाद 20, श्रम दो हुआ तो कुल उत्पाद 50, श्रम तीन हुआ तो कुल उत्पाद 90, श्रम चार होने पर कुल उत्पाद 20, श्रम के पांच होने पर कुल उत्पाद 140, श्रम के छठवीं इकाई के प्रयोग पर कुल उत्पाद 150 और सातवीं इकाई के प्रयोग पर भी कुल उत्पाद 150 है। आठवीं इकाई के प्रयोग पर कुल उत्पाद है 140 और नौवीं इकाई के प्रयोग पर कुल उत्पाद घटकर 120 हो गया। तो यहाँ पर आप ये टी पी वक्र देख रहे हैं कि किस प्रकार पहले तो ये बहुत तेजी से बढ़ा, फिर समान हुआ और फिर नीचे की ओर ये आने लगा।
ठीक इसी तरह अगर हम औसत उत्पाद के लिए एक वक्र का निर्माण करें तो हम देखते हैं कि जब हमने श्रम के लिए शून्य इकाई, एक भी इकाई का हम प्रयोग नहीं करते थे, तब तो औसत उत्पाद शून्य था। लेकिन जब हमने पहली इकाई का प्रयोग किया तो औसत उत्पाद 20, दूसरी इकाई के प्रयोग पर 25, तीसरी इकाई के प्रयोग पर 30, चौथी इकाई के प्रयोग पर भी 30 ही मिला और पांचवी इकाई के प्रयोग पर घटकर 28, छठवीं इकाई के प्रयोग पर घटकर 25, सातवीं इकाई के प्रयोग पर घटकर 21.43, आठवीं इकाई के प्रयोग पर घटकर 17.5 और नौवीं इकाई के प्रयोग पर 13.33। यानी कि इसके आधार पर हमने जो एक एपी वक्र का निर्माण किया, इसको भी हमने देखा कि किस प्रकार पहले तो ये बहुत तेजी से बढ़ा, फिर बहुत धीरे धीरे घटा और फिर ये नीचे आ गया, यानी कि इसमें उत्तरोत्तर कमी होने लगी। ठीक इसी तरह हम तीसरे वक्र का निर्माण करेंगे, यानी सीमांत उत्पादकता के हम वक्र का निर्माण करेंगे। यहाँ पर हम देखते हैं कि पहली इकाई के श्रम की जो परिवर्तनशील इकाई है उसमें पहली इकाई के प्रयोग पर सीमांत उत्पादकता 20, दूसरी इकाई के प्रयोग पर 30, तीसरी इकाई के प्रयोग पर 40, चौथी इकाई के प्रयोग पर 30, पांचवी इकाई के प्रयोग पर 20, छठवीं इकाई के प्रयोग पर 10, सातवीं इकाई के प्रयोग पर 0, आठवीं इकाई के प्रयोग पर 10 और नौवीं इकाई के प्रयोग पर आप देख रहे हैं कि घटती हुई दर में यानी कि माइनस बीस प्राप्त हो रही है। इस प्रकार जब हमने परिवर्तनशील साधनों की इकाइयों में वृद्धि की तो पहले तो ये ग्राफ एमपी ग्राफ से जिसे हम प्रदर्शित कर रहे हैं, यानी मार्जिनल प्रोडक्शन का ये ग्राफ बहुत ही तेजी से बढ़ा, फिर थोड़ा सा सामान्य हुआ, धीरे धीरे बढ़ा और फिर ये ऋणात्मक अवस्था में आ गया। कुल मिलाकर इस पूरे ग्राफ से हमने देखा कि जब हम श्रम की इकाइयों में वृद्धि करने लगे तो प्रारंभ में तो औसत उत्पादन हुआ और सीमांत उत्पादकता दोनों बढ़ी, लेकिन अपने अधिकतम बिंदु पर पहुंचकर दोनों ने घटना प्रारंभ कर दिया। मतलब कि औसत उत्पाद और सीमांत उत्पाद वक्रों की आकृति हमने देखी कि उल्टे अंग्रेजी के यू जैसे दिखाई दे रहे हैं ये, यानी कि ये बता रहे हैं कि सीमांत उत्पादन घटते घटते शून्य हो जाता है। उसके बाद भी अगर हम अतिरिक्त इकाइयों का प्रयोग करते हैं तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि ऋणात्मक भी हो जाता है, जैसे कि सीमांत उत्पादन वक्र को एक्स अक्ष काटता हुआ नीचे आ रहा है, लेकिन यहाँ पर औसत उत्पादन घटता तो है, लेकिन औसत उत्पादन के बारे में हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वो शून्य नहीं हो रहा है, घट जरूर रहा है लेकिन शून्य या ऋणात्मक नहीं होता। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि औसत उत्पाद वक्र एक्स अक्ष के ऊपर ही रहता है, उसके नीचे यानी कि ऋणात्मक नहीं हो सकता।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जब उत्पादन के अन्य साधनों, जैसे कि हमने देखा कि भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस उत्पादन के पांच साधन हैं। अगर हम मान लीजिए चार साधनों को स्थिर रखकर केवल श्रम में परिवर्तन करते हैं, केवल श्रमिकों की संख्या में अगर हम परिवर्तन करते हैं तो उत्पादन में कैसे परिवर्तन आता है, ये हमने इस टेबल और ग्राफ के माध्यम से जाना कि किस प्रकार पहले तो उत्पादन में वृद्धि हुई आपने देखा, और उसके बाद धीरे-धीरे जो उत्पादन था वो पहले की अपेक्षा कम दर में बढ़ा, फिर एक ऐसा समय आया जब वो घटने लगा, और फिर एक ऐसा समय आया जब हम उत्पादन के साधनों में परिवर्तन करते गए, यानी कि एक साधन में हम परिवर्तन करते गए, लेकिन उससे प्राप्त होने वाली उत्पादकता हमको ऋणात्मक प्राप्त होने लगी। तो ये तो थी जब हम अन्य साधन को स्थिर रखकर किसी एक में परिवर्तन करते हैं। अब आइए हम देखते हैं कि कुल उत्पादकता, औसत उत्पादकता और सीमांत उत्पादकता में संबंध क्या है। हालांकि इस पूरे संबंध को भी हम इसी टेबल के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। इसमें अगर पहला संबंध देख, देखें तो हम पाते हैं कि वास्तव में क्या होता है कि परिवर्तनशील इकाइयों में वृद्धि के साथ-साथ उत्पादन बढ़ता है, जैसे कि आपने ग्राफ में भी देखा, बढ़ता जाता है, लेकिन एक स्थिति आने पर वो धीरे, पहले तेजी से बढ़ा, फिर धीरे से बढ़ा, फिर कम हुआ और उसके बाद वो घटने लगा। जैसे कि इस टेबल में अगर हम सातवीं इकाई की बात करें तो आप देख रहे हैं कि सातवीं इकाई पर जो उत्पादन है, कुल उत्पादन है, वो सबसे ज़्यादा 150 है और वो 150 पे स्थिर हो गया। और इस दशा पे अगर हम सीमांत उत्पादकता की बात करें तो वो शून्य हो गया है, यानी कि हम कह सकते हैं कि एक निश्चित समय तक वो बढ़ता है, फिर धीरे-धीरे कम होता है, फिर घटता है और फिर ऋणात्मक हो जाता है। वैसे अगर हम इसके दूसरे संबंध की बात करें तो हम देखते हैं कि कुल उत्पादन और औसत उत्पादन ये जो होते हैं ये कभी शून्य नहीं हो सकते, जैसे कि आप यहाँ पे टेबल में देख रहे हैं। इसी तरह के तरह से सीमांत उत्पादकता जब शून्य हो जाती है, जैसे कि टेबल में आप देख रहे हैं कि सीमांत उत्पादकता जब शून्य हो गई है तो उसके आगे जब हम साधनों को और बढ़ा रहे हैं, यानी कि श्रमिकों की संख्या को जब हम और बढ़ा रहे हैं, तो वहां पर हमको जो उत्पादन है वो ऋणात्मक प्राप्त हो रहा है। तो यानी कि ये कहता है कि जब यहाँ पर ये स्थिति जब शून्य, सीमांत उत्पादकता जब शून्य हो जाए तो हमको परिवर्तन नहीं करना चाहिए उत्पादन के किसी भी साधन में, ताकि हम ऋणात्मक उत्पादकता से बच सकें।
ठीक उसी तरह उत्पादन की प्रथम अवस्था में हमने देखा कि तेजी से वृद्धि होती है और उसके बाद अगली अवस्था में धीरे-धीरे कम वृद्धि होते होते घटती हुई और ऋणात्मक वृद्धि हमको प्राप्त होती है। तो ये थी अभी तक जो हमने पढ़ा कुल उत्पादकता, सीमांत उत्पादकता और औसत उत्पादकता में टेबल के अकॉर्डिंग आपस में इनमें क्या संबंध है। अब उत्पादकता की इन श्रेणियों और वर्गीकरण को देखने के बाद आइए अब देखते हैं कि उत्पादन फलन क्या है। उत्पादन फलन की अगर हम बात करें तो फलन शब्द के बारे में अगर हम जानें तो फलन जो है वो गणित के ही शब्द चलन, कलन इस तरह के शब्दों को लेकर बनाया गया है। वास्तव में ये पूरी प्रक्रिया चरों को प्रदर्शित करती है। अगर हम अर्थशास्त्र की बात करें तो अर्थशास्त्र में दो प्रकार के चर हम देखते हैं, स्वतंत्र चर और आश्रित चर। स्वतंत्र चरों की हम बात करें तो वे चर होते हैं जो अपने आप में स्वतंत्र होते हैं, उनका अपना एक अपना स्वतंत्र अस्तित्व होता है। लेकिन आश्रित चरों की हम बात करें तो वे किसी अन्य चरों पर आश्रित होते हैं। फिलहाल हमको ये जान लेना जरूरी है कि वास्तव में उत्पादन फलन क्या है, उत्पादन की पूरी प्रक्रिया में इसका क्या महत्व है। आइए देखते हैं उत्पादन फलन। उत्पादन फलन क्या होता है कि हमारे पास जो उत्पत्ति के साधन उपलब्ध हैं, कुल साधन, जैसे कि हमने बात की कि उत्पादन के पांच साधन होते हैं, भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस। इन पांच साधनों की उपलब्धता हमारे पास जितनी है, पूरी की पूरी अगर हम लगा दें तो फाइनली हमको जो आउटपुट मिला या फाइनली हमको जो उत्पादन मिला वही उत्पादन फलन कहलाता है। अब अब इस पूरी प्रक्रिया को हम सैमुअल्सन की एक परिभाषा से और अधिक अच्छे से समझेंगे। आइए देखते हैं सैमुअल्सन की परिभाषा।
सैमुअल्सन के शब्दों में उत्पादन फलन वह तकनीकी संबंध है जो यह बताता है कि साधनों के प्रत्येक समूह विशेष द्वारा कितना उत्पादन किया जा सकता है। यह संबंध किसी दिए हुए तकनीकी ज्ञान के स्तर के लिए ही व्यक्त किया जाता है। वॉटसन के अनुसार किसी फर्म के भौतिक साधनों तथा उत्पाद की भौतिक मात्रा के संबंध को उत्पादन फलन कहते हैं।
सैमुअल्सन की इस परिभाषा में हमने देखा कि किस प्रकार उन्होंने कहा है कि तकनीक माना जाए, यानी कि इस पूरी प्रक्रिया को एक तकनीक के द्वारा अध्ययन किया जाए, कुछ ऐसी तकनीकों का प्रयोग किया जाए जिससे ये पता चल पाए कि उत्पादन के साधन हमने जो लगाए उससे कुल उत्पादन कितना प्राप्त हो सकता है या प्राप्त किया गया।
वैसे ही जब हमने वॉटसन की परिभाषा देखी तो वॉटसन ने कहा कि भौतिक साधन और जो भौतिक उत्पादन, यानी कि कौन-कौन से हम भौतिक साधन अपने उत्पादन की प्रक्रिया में लगाते हैं और कितना भौतिक उत्पादन उस पूरी उन प्रक्रियाओं के काम करने के बाद कितना भौतिक उत्पादन किस मात्रा में हमको प्राप्त होता है। तो कुल मिलाकर उत्पादन फलन के अर्थ और सैमुअल्सन और वॉटसन की परिभाषा को अगर हम देखें तो यही अर्थ निकलता है कि पूरी उत्पादन की प्रक्रिया में जितने भी भौतिक साधन हमने लगाए उन साधनों के प्रयोग द्वारा वास्तव में हमने क्या आउटपुट यानी कि क्या उत्पादन प्राप्त किया, उत्पादन फलन की संपूर्ण प्रक्रिया में इसका अध्ययन हमें करना है। अब अगर हम बात करें कि इस उत्पादन फलन की मान्यता क्या है, यानी कि किन मान्यताओं पर आधारित है, तो हम देखते हैं कि सबसे पहले हमने इस पे बात की तकनीकी ज्ञान की। तो तकनीकी ज्ञान का जो स्तर है वो स्थिर रहता है, यानी कि एक लिमिट तक ही हम उसका प्रयोग अपने उत्पादन की पूरी प्रक्रिया में कर सकते हैं। दूसरी बात अगर हम करें तो प्रत्येक उत्पादक जो रहता है उस वो स्वयं प्रयास करता है, क्योंकि उसको भी लाभ चाहिए, तो वो स्वयं प्रयास करता है कि मैं अपनी पूरी उत्पादन प्रक्रिया के दौरान कुशलतम तकनीक, मतलब बेस्ट, सबसे अच्छी तकनीक का मैं प्रयोग करूं। तीसरे अगर हम इसके तकनीक की बात करते हैं तो हमने देखा कि उत्पादन के जो साधन होते हैं वो किस प्रकार छोटी-छोटी इकाइयों में बटे होते हैं। जैसे थोड़े से श्रमिक हो गए, थोड़ी सी भूमि हो गई, कुछ पूंजी हमने ले ली, संगठन, हम दो चार लोगों को संगठन में शामिल कर ले और एक साहसी हो गया जो इस पूरे कार्य को करने के लिए तैयार है, यानी साहस वहन करने, चाहे लाभ हो या हानि, उसको वहन करने के लिए तैयार है। तो इन सभी छोटी-छोटी इकाइयों को मिलाने के बाद ही हम उत्पादन का कार्य शुरू कर सकते हैं। वैसे ही अगर हम इसकी अगली मान्यता की बात करें तो हम देखते हैं कि उत्पादन की जो इकाई होती है उसमें जो लागत होती है वो पहले से निश्चित होती है, यानी कि हमको पता है कि हम जिस वस्तु का प्रोडक्शन करने जा रहे हैं उसकी प्रति इकाई उत्पादन लागत कितनी आएगी। साधनों का प्रयोग हमने किया है, कौन-कौन से साधनों को किस-किस मात्रा में हमको भुगतान करनी है ये हमको जानकारी है। तो कुल मिलाकर उत्पादन इकाई के लिए लागत व्यय भी पहले से ही दिया रहता है। ये इसकी मान्यताओं की बात थी। अब अगर हम इसके प्रकार की बात करें, यानी कि उत्पादन फलन के प्रकार, तो हम देखते हैं कि उत्पादन फलन जो होता है वो दो प्रकार का होता है।
पहला जो है वो स्थिर अनुपात वाला उत्पादन फलन और दूसरा जो है वो परिवर्तनशील अनुपातों वाला उत्पादन फलन। अब जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है कि स्थिर अनुपात वाला उत्पादन फलन, जिसे हम कहते हैं अल्पकालीन उत्पादन फलन। अब क्योंकि अल्पकालीन है, नाम से स्पष्ट है अल्पकाल के लिए होता है। अब अगर अल्पकाल के लिए है तो एक बात ये भी निश्चित है कि अल्पकाल यानी थोड़े से समय में उत्पादन के सभी साधनों में परिवर्तन कर पाना संभव नहीं हो पाता है। यानी कि ये जो प्रकार है ये कहता है कि सभी साधनों में परिवर्तन तो नहीं किया जा सकता इतने कम समय में, इतने अल्पकाल में, तो अन्य साधनों को स्थिर रख दिया जाए और किसी एक साधन में परिवर्तन करके देखा जाए, जैसा कि अभी तक हम इस अध्याय में पढ़ते आ रहे हैं कि अन्य साधनों को हम स्थिर रख दें और किसी एक साधन को हम परिवर्तित कर दें। एक उदाहरण से हम इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि उत्पादन के पांचों साधनों में से हमने भूमि में कोई परिवर्तन नहीं किया, जितने स्क्वायर फीट भूमि का हम प्रयोग अभी तक कर रहे थे उतना ही करते हैं। पूंजी हमारे पास जितनी थी उतनी ही लगा रहे हैं, किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं कर रहे हैं। संगठन यानी कि संगठनकर्ताओं की संख्या में हमने कोई हेरफेर नहीं किया। साहसी जो पहले था अभी भी है, लेकिन श्रमिकों की संख्या में हमने यहाँ पे वृद्धि कर ली। मान लीजिए कि पहले 50 श्रमिक कार्य करते थे, अब हमने उनकी संख्याओं को बढ़ाकर 55 कर दिया, यानी कि हमने अन्य साधनों को तो स्थिर रखा, केवल श्रमिकों की संख्या में वृद्धि की। यहाँ हम कह सकते हैं कि अन्य साधनों को स्थिर रखकर उत्पादन के किसी एक साधन में हमने परिवर्तन किया। अब हमको देखना है कि इस परिवर्तन के अकॉर्डिंग उत्पादन में क्या चेंज आता है, कितनी वृद्धि होती है। तो ये जो पूरी प्रक्रिया है, क्योंकि अल्पकाल में हो सकती है, इतना समय तो हमारे पास नहीं है कि हम सभी साधनों में परिवर्तन करें। तो इस तरह से जब हम उत्पादन के साधनों में परिवर्तन करते हैं तो ये परिवर्तन कहलाता है स्थिर अनुपात वाला उत्पादन फलन। दूसरी अगर हम बात करें परिवर्तनशील अनुपात वाला उत्पादन फलन, या इसे हम दीर्घकालीन उत्पादन फलन भी कहते हैं। अब जैसे कि नाम से स्पष्ट है दीर्घकालीन, यानी इतना पर्याप्त समय रहता है उत्पादक के पास कि उत्पादन के कई साधनों में वो परिवर्तन कर सकता है, या फिर कहा जाए तो सभी साधनों में परिवर्तन कर सकता है। उत्पादन के पांचों साधन को वो अनुपातिक रूप से परिवर्तित कर सकता है। भूमि का क्षेत्र बढ़ा सकता है, पूंजी बढ़ा सकता है, श्रमिकों की संख्या में वृद्धि कर सकता है, चाहे तो संगठनकर्ताओं की संख्या में वृद्धि कर सकता है। इस तरह से जब वो सभी को अनुपातिक रूप से बढ़ा देता है, अब सभी को बढ़ाना है तो जाहिर सी बात है समय ज़्यादा लगेगा, इतना समय उसको पर्याप्त मात्रा में चाहिए।
और अब क्योंकि ये दीर्घकालीन उत्पादन फलन है तो पर्याप्त समय तो रहता ही है परिवर्तन के लिए। तो जब इस तरह से परिवर्तन करके देखा जाए कि उत्पादन में क्या प्रभाव पड़ा तो वो दीर्घकालीन उत्पादन फलन कहलाता है। एक ये बात भी है कि जब इतना व्यापक परिवर्तन किया जाता है तो पूरी की पूरी उत्पादन प्रक्रिया में, यानी कि कहा जाए तो पैमाना ही बदलना पड़ जाता है। शायद यही कारण है कि इसको हम पैमाने का प्रतिफल भी कहते हैं। पूरा का पूरा पैमाना, सारे जो साधन थे सभी को अनुपातिक रूप से बदलना, यानी कि पैमाने में परिवर्तन भी इसे कहा जा सकता है। ये बात रही इनके प्रकार की, लेकिन दोनों में फिर भी कुछ अंतर आते हैं। अगर हम अल्पकालीन परिवर्तन की बात करें या अल्पकालीन उत्पादन फलन की बात करें या दीर्घकालीन उत्पादन फलन की, अपने आप में दोनों में काफी विभिन्नताएं हैं। कौन-कौन से अंतर हैं इनमें? जैसे कि पहला अंतर तो नाम से स्पष्ट है कि अल्पकाल यानी कि ये जो परिवर्तन होता है ये इसमें परिवर्तन करने के लिए उत्पादक के पास बहुत थोड़ा सा समय होता है। लेकिन अगर हम दीर्घकाल वाले उत्पादन फलन की बात करें तो जो उत्पादक है उसके पास पर्याप्त समय रहता है। अल्पकाल वाले उत्पादन फलन में हम देखते हैं कि सम, समय कम है, इसलिए केवल कुछ साधनों में ही परिवर्तन संभव है। लेकिन दीर्घकाल में समय पर्याप्त रहता है, यानी कि सभी साधनों को, यानी कि पूरा का पूरा पैमाना बदला जा सकता है। तीसरे अगर हम अंतर की बात करें तो हम देखते हैं कि अल्पकाल वाला जो होता है वो दो भागों में बटा होता है, स्थिर और परिवर्तनशील। यानी स्थिर में परिवर्तन करें या परिवर्तनशील साधनों में परिवर्तन करें। लेकिन दीर्घकाल में ये अंतर समाप्त हो जाता है, क्योंकि दीर्घकाल में तो पूरा पैमाना ही बदलना है, तो अंतर वाली कोई बात ही नहीं रह जाती है। चौथे अगर हम इसके बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं कि अल्पकाल में ज़्यादातर अभी तक हमने मांग के बारे में जो पढ़ा उसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि अल्पकालीन जो स्थितियां हैं उसमें मांग का प्रभाव ज़्यादा रहता है, जल्दी जल्दी मांग के अकॉर्डिंग कीमत जो है वो चेंज होती है। लेकिन अगर हम दीर्घकाल की बात करें तो इतना समय रहता है कि किसी वस्तु की पूर्ति को, उसकी सप्लाई को मांग के अकॉर्डिंग लाकर रखा जा सके। समय ज़्यादा रहता है, जाहिर सी बात है। तो हम ये कह सकते हैं कि अल्पकाल में जो है मांग प्रभावी रहती है कीमत निर्धारण के लिए, और दीर्घकाल में जो है वो पूर्ति प्रभावी रहती है कीमत निर्धारण के लिए।